chamki bukhar में 132 बच्चों से ज़्यादा की मौत हो चुकी है, लेकिन प्रशासन, अधिकारी सब एकदम शांत बैठे हुए हैं। जो काम किया जाना चाहिए था, जो व्यवस्थाएं पहले बेहतर होनी चाहिए थी, वो अभी तक नहीं हो पाई हैं। दिन ब दिन आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। एज अ एमपी आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, दो हमारे केंद्रीय मंत्री जी हर्षवर्धन जी भी गए थे वहाँ पे और चौबे जी भी गए थे। केंद्र और राज्य सरकार दोनों सशक्त है, ये लोग गए थे और कार्रवाई हो रही है। वो तो एक प्रकार का बीमारी इस तरह का आया है और हमको लगता है कि अब नियंत्रण पा रहा है।
पर सर, उस पर रिसर्च में 100 करोड़ से ज़्यादा खर्च हो चुका है। 20 सालों से रिसर्च चल रही है और 100 करोड़ से ज़्यादा का पैसा खर्च हो चुका है उस पर।
कभी-कभी क्या करिएगा, अब कभी-कभी इस तरह की बातें होती है, लेकिन सरकार की बात जहाँ तक है तो मेरा मानना है कि bihar में भी जो nitish kumar जी का सरकार है, बिल्कुल वो जवाबदेह सरकार है और वो सशक्त सब लोग लगे हैं। अब सर रिसर्च कर रहे हैं।
स्वास्थ्य मंत्री bihar और जो आपके लोकसभा लोकसभा के जो जो विधानसभा के स्पीकर हैं, वो दोनों एक प्राइवेट अस्पताल के इनॉग्रेशन में जाते हैं और वहाँ पर प्राइवेट हॉस्पिटल की ज़्यादा तारीफ़ की जाती है।
कभी-कभी सफलता नहीं,
बताया जाता है कि सरकारी हॉस्पिटल से बेहतर है प्राइवेट हॉस्पिटल। क्या लगता नहीं कि प्रशासन की कमजोरी है?
देखिए कहीं न कहीं तो कमी है, लेकिन कमी पूरा हो इसके लिए सरकार भी तत्पर है। और इतना बड़ा देश है, पाँच साल में नरेंद्र मोदी ने बहुत काम किया, लेकिन बहुत काम नहीं भी हुआ है, अब करना है तो सब में
लेकिन पर सर, शर्म की बात तो है ना, सत्तर साल हो गए हमारे देश को आज़ाद को, बच्चे आज छोटी छोटी बच्चे बीमारियों से मर रहे हैं।
सत्तर साल, सत्तर साल पहले की स्थिति और अभी
आप तो राजनीति में बहुत, आपका अनुभव तो राजनीति में बहुत पुराना।
सत्तर साल से स्थिति बहुत अभी सुधरा है। पाँच साल में हम लोगों ने काफ़ी काम किया सरकार ने। bihar में भी एक नया bihar बना है। वो अलग बात है कि इस तरह का बीमारी पर नियंत्रण नहीं पा रहा है, डॉक्टर रिसर्च कर रहे हैं, सफलता मिलेगी। और कभी कभी पहले सुनते थे हैजा बीमारी होता था, तो नई नई बीमारियां होती है, उस पर रिसर्च चल रहा है। इसका ये मतलब नहीं कि सरकार विफल है। किसी सरकार में एक प्रकार का आपदा विपदा इस तरह का बीमारियां आ सकती है। नए नए अब इस समय में जो है क्या कहता है कि बीमारियां भी उतनी आ गई है, इसलिए बीमारियों को पकड़ने के लिए सरकार और डॉक्टर्स और रिसर्च करने वाले बिल्कुल रिसर्च कर रहे हैं। और काफ़ी संवेदनशील सरकार है देश के अंदर और राज्य के अंदर भी। और अब नहीं मिला है तो मिलेगी सफलता, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगी।
तमाम वादे किए गए थे, बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टो में वादे किए थे, क्या उन वादों को पूरा करने के लिए रोड मैप शुरू हो चुका है आपकी तरफ से?
बिल्कुल रोड मैप शुरू हो चुका है। क्षेत्र के अंदर जो काम करना है वो पूरा रोड मैप मैं तैयार किया हूँ। हमारे यहाँ बड़ा समस्या है जो हम लोग कोसी बेल्ट से आते हैं, जहाँ की नदियों में एक बार पानी आता है तो हज़ारों एकड़ का फसल बर्बाद करता है, फिर कभी-कभी जो है जान माल का भी क्षति हो जाता है। तो बाढ़ सुरक्षात्मक बांध बने, किसानों को लाभ होगा, जान माल का क्षति नहीं होगा। उसी प्रकार से मक्के का खेती हमारे यहाँ काफ़ी होती है, तो हम लोग चाहते हैं कि वहाँ के मक्के से आधारित उद्योग लगे ताकि किसानों को सीधे उसका लाभ मिले।
झारखंड का एक वीडियो वायरल हो रहा है मॉब लिंचिंग का, जिसमें एक युवक को बांधकर, चोरी के आरोप में बांधकर उससे आर नारे लगवाए गए, जय श्री राम, जय हनुमान, और उसके बाद उस युवक की हवालात में मौत हो गई। तो उस पर आप क्या कहेंगे, क्या मॉब लिंचिंग जो इस तरह के मॉब लिंचिंग और भीड़ जो मार देती है लोगों को, क्या इस तरह पे कोई ठोस कानून नहीं आना चाहिए?
नहीं नहीं, देखिए किसी को मारने का
क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि ये आरएसएस और बीजेपी करवा रही है।
देखिए मैं तो ऐसे वीडियो नहीं देखा हूँ, लेकिन अगर इस तरह का वारदात कोई करता है तो किसी को जान मारने का और मारने का अधिकार नहीं है, बिल्कुल गलत बात है, ये नहीं होना चाहिए। ऐसे तो मैं देखा नहीं हूँ, आप कह रहे हैं तो चलिए कोई बात नहीं है। इस तरह करने का हमारी सरकार या कोई भी सरकार, ऐसा कोई पार्टी, कोई सरकार, कोई व्यक्ति ऐसा इजाज़त दे ही नहीं सकता है। यह गलत गलत आरोप भी लगाया जा सकता है ना उसको।
नहीं, वीडियो है सर, लाइव वीडियो दिखाई दे रहा है, इन्वेस्टिगेशन चल
ठीक है, उसका भी जांच होना चाहिए ना। आजकल तो वीडियो को भी एडिट करके दिखाता है ना।
नहीं, एडिटिंग नहीं, मतलब उस वीडियो को आप देख के कह सकते हैं कि एडिटिंग नहीं है, क्योंकि उसमें।
चलिए वो तो जांच का विषय है, कानून अपना काम करेगा, जो गलत किया है उसको सजा मिलनी चाहिए।
अच्छा, क्या वादा आप अपनी बिहार की जनता से करके आए थे? क्योंकि एक तो मैनिफेस्टो होता है और एक नेता, क्योंकि नेता और जनता का डायरेक्ट संवाद होता है, तो आपने कुछ वादा ऐसा किया होगा जो मैनिफेस्टो से अलग हटके, कब तक पूरा होगा? जनता, बिहार की जनता, अररिया की जनता आपसे खुश हो पाएगी?
पाँच साल में अररिया की जनता पाँच साल के लिए वोट दिया है। प्राथमिकता के आधार से बारी बारी में शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, किसानों का चाहे उद्योग के क्षेत्र में हो या बाढ़ सुरक्षात्मक बांध हो, हर दिशा में हम लोग काम करेंगे और पाँच साल में जनता के का काम को पूरा करेंगे और न्यू अररिया और नया भारत का निर्माण करेंगे।